हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस टॉपिक में हम लोग देखने वाले हैं lightning protection system के बारे में। तो आज के इस वीडियो में अंत तक आप सीखोगे कि lightning protection system है क्या, उसके जो कंपोनेंट्स रहता है वो कौन से कौन से रहता है, मटेरियल कौन से कौन से यूज़ होते हैं lightning protection system बनाने के लिए, Earth pit क्यों ज़रूरी है lightning protection system के लिए, Earth pit और earth inspection housing ये दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। ये वीडियो अगर पसंद आता तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए दोस्तों। तो what is light protection system मैं आसानी से समझाने की कोशिश करता हूँ कि lightning protection system एक ऐसा सिस्टम है जो कि आपके बिल्डिंग या बिल्डिंग में रहने वाले लोगों को प्रोटेक्ट करता है lightning स्ट्राइक से। lightning स्ट्राइक का मतलब क्या होता है कि बिजली, अभी आसमान में जो बिजली कड़कती है ना, जनरली बारिश के मौसम में ज़्यादातर बिजली कड़कती है, उससे प्रोटेक्ट रखने के लिए जो सिस्टम बनाया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं लाइट प्रोटेक्शन सिस्टम। ओके, समझ में आया? क्योंकि क्या होता है कि lightning protection system के दरमियान मैं आपको एनिमेशन के ज़रिए आपको बताने की कोशिश करता हूँ। मान लो ये एक घर है और आसमान में बहुत ज़ोरदार बिजली कड़क रही है। हो सकता है कि बिजली अगर आपके घर पे गिर जाए तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है? तो आपका घर जो है वो पूरी तरह से नष्ट हो सकता है, फायर लग सकती है, आग लग सकती है, साथ ही साथ उसमें रहने वाले लोगों को भी नुकसान होने की संभावना रहती है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। दोस्तों आपने कई सारे वीडियोस और कई सारी जगह पे न्यूज़ में भी देखा रहेगा, तो करेक्ट। तो इससे बचने का तरीका क्या है? तो इसने इससे बचने का तरीका है लाइट प्रोटेक्शन सिस्टम। ये आप बेसिक्स पहले समझ लीजिए, फिर इसको डिटेल में समझ आने की कोशिश करता हूँ। होता क्या है, ये आपका घर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे रॉड लगा हुआ है, कुछ केबल्स लगे हुए हैं, ये बेसिकली कॉपर केबल्स रहता है और एक यहाँ पे ग्राउंडिंग प्रोटेक्शन सिस्टम लगा हुआ है। आप वापस से देख लीजिए, रॉड, केबल्स और ग्राउंड लगा हुआ है। जैसे ही आसमान में बिजली कड़केगी या इस घर के ऊपर गिरेगी तो ये रॉड की मदद से, केबल की मदद से उसको ग्राउंड में भेज दिया जाता है। तो इसी सिस्टम को बोला जाता है प्रोटेक्शन सिस्टम या lightning protection system. तो ये एकदम सरल भाषा में इससे होता क्या है कि जब ये आसमान से बिजली कड़कती है तो ये रॉड की मदद से वो चली जाती है ग्राउंड में, और ग्राउंड में जाने की वजह से आपका जो घर रहता है वो पूरी तरह से सेफ़ हो जाता है और घर में रहने वाले इंसान भी पूरी तरह से सेफ़ हो जाते हैं। तो इसके लिए ये जो सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और साथ ही साथ जो बड़ी-बड़ी बिल्ड इमारतें रहती है, बिल्डिंग्स रहती है, उस पर ये बहुत ही कारीगर साबित होता है। हाँ, इसके अलावा और एक चीज़ पे ये बहुत ही कारीगर है, वो है सोलार पैनल्स पे। अगर आपके घर के छतों के ऊपर आपने सोलार पैनल्स लगाए तो उसको भी प्रोटेक्ट करना पड़ता है बिजली से, करेक्ट, क्योंकि उसकी वजह से भी काफ़ी सारे नुकसान होते हैं सोलार पैनल में। तो सोलार पैनल के आजू बाजू में भी इस प्रकार के सिस्टम को लगाया जाता है जो कि एक lightning ROD या आप बोल सकते हो उसको कॉपर रॉड लगा के lightning protection system जो है बनाया जाता है। लेकिन इतने से काम नहीं चलता, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें रहती है, उसको हम लोग आगे समझाने की कोशिश करता हूँ मैं आपको। तो material use for making light protection system, कौन से कौन से प्रकार का मटेरियल का प्रयोग होता है।
तो बेसिकली सबसे पहली जो ज़रूरत पड़ती है वो है lightning रॉड। आपको नज़र आ रहा है सबसे पहले ऊपर की तरफ जो रहता है lightning रॉड रहता है। इसके बाद lightning रॉड जहाँ पे बैठता है उसको माउंटिंग जो बेस जो रहता है वो लगाना पड़ता है। साथ ही साथ कॉपर केबल लगानी पड़ती है। कॉपर केबल को स्ट्रिप यानी दीवार के साथ में बराबर अटैच रखने के लिए उसको टाइट करने के लिए स्ट्रिप लगाना पड़ता है। साथ ही साथ इस पूरे सिस्टम का जो मेन जान है वो है उसका ग्राउंडिंग। तो ग्राउंडिंग के अंदर ग्राउंड रॉड, साथ ही साथ ही साथ में जो हम लोग कॉपर रॉड जिसको हम लोग बोल सकते हैं, कॉपर प्लेट रहता है। हालांकि lightning प्रोटेक्शन के लिए प्लेट ज़रूर मतलब इतनी कारगर साबित नहीं होती है जितने lightning रॉड जो रहता है वो काम में आता है। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ क्लैंप है, उसको और भी ज़रा ग्राउंडिंग को एकदम डिटेल में आगे चल के हम लोग समझने की कोशिश करें। लेकिन इतनी जो चीज़ें रहती है वो हमारे lightning प्रोटेक्शन की चीज़ें हैं। ओके, तो इससे होता क्या इतनी चीज़ों से, तो जैसे ही आसमान में बिजली बनने की शुरुआत होती है या ज़्यादातर जो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस बहुत ज़्यादा होता है तभी बिजली कड़कती है। और ये बिजली जो रहती है वो समझो हमारे छत के ऊपर गिरती है, तो इससे होता क्या है, lightning protection system जो रॉड लगाया हुआ हमने, तो वो क्या करता है उस बिजली को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है। ये ज़बरदस्ती बिजली को अट्रैक्ट नहीं करता है, लेकिन अपनी तरफ आने पर ये जो बिजली को आप देख सकते हैं, ध्यान से देखिए यहाँ पे, जैसे ही बिजली इसके ऊपर गिरती है छत के ऊपर, तो देखिए ये बिजली तुरंत जो है वो ग्राउंड की तरफ चले जाती है और वो हमारे ज़मीन के अंदर जो ग्राउंडिंग जिसको बोल सकते हैं उसके अंदर वो विस्तारित हो जाती है। तो ये है हमारा lightning protection system. अभी उसके कंपोनेंट्स की अगर मैं बात करूँ, lightning protection system यानी कि उसके प्रकार या जो रॉड रहता है उसके प्रकार की मैं बात करूँ, उससे पहले मैं जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे ऑनलाइन कोर्सेज चालू कर दिए जिसमें ऑटो कैड है, two D animation, three D animation, electronics है, electrical, mobile repairing, laptop repairing जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप आपको डाउनलोड करना है, PlusPointTraining, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर से सीखना चाहते हो तो W W W dot plus point online dot com ये वेबसाइट में विजिट करके आप आसानी से ऑनलाइन कोर्सेज सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो व्हाट्सअप नंबर दिया है आपको यहाँ पे, इस पे केवल आप हाई का मैसेज डाल दीजिए तो ऑनलाइन कोर्सेज के बारे में आपको मैं पूरी जानकारी व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं components of lightning protection system, यानी कि इसके जो प्रकार रहते हैं रॉड के, वो उसको हम लोग ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला जो प्रकार है वो है copper rod lightning protection system. Copper rod में होता क्या है, ये रॉड में भी अलग अलग प्रकार है और हर एक का फंडामेंटल्स कुछ डिफरेंट डिफरेंट रहता है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ये है कॉपर का रॉड, जिसमें आप देख सकते हैं स्पाइक्स लगाए हुए हैं। और होता क्या है कि इसको बिल्डिंग पे अलग-अलग जगह पे, जो बड़ी ऊपर जो सबसे टॉप वाली जगह रहती है वहाँ पे उसको लगाया जाता है। ओके, और ये जो कॉपर रॉड रहता है उसके साथ में कॉपर प्लेट्स को जोड़ के, यानी कि कॉपर स्ट्रिप को जोड़ के वो ज़मीन में ग्राउंडिंग के साथ में उसको अटैच कर दिया जाता है। तो जैसे ही कुछ lightning वगैरह होता है, यानी कि बिजली वगैरह गिरती है, तो ये स्ट्रिप की मदद से वो ज़मीन में चले जाता है और वो ग्राउंडिंग हो जाता है। तो यही जो सिस्टम है वो है कॉपर रॉड का सिस्टम।
लेकिन अभी latest Technology ये नहीं है, latest Technology है E S E lightning protection system. ये ई एस ई जिसको आयनाइज लाइटनिंग रॉड बोल सकते हैं या एक्टिव लाइटनिंग रॉड के नाम से भी हम लोग उसको पहचान सकते हैं। ये आजकल के Technology के हिसाब से बनाया गया lightning protection system है। अभी इसमें आपने देखा रहेगा, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं रहता, लाइट एक कॉपर रॉड लगा दिया बड़ी बड़ी जगह पे या ऊंची जगह पे, वहाँ से कॉपर स्ट्रिप को अटैच करके ग्राउंड कर दिया, यहाँ पे खेल खत्म हो गया। लेकिन यहाँ पे, और यहाँ पे खासियत ऐसी है कि यहाँ पे आपने देखा रहेगा दो दो तीन तीन रॉड लगाने पड़ते हैं पूरी बिल्डिंग में, करेक्ट। लेकिन अगर ये एक ही रॉड से काम हो जाएगा आपका, क्योंकि ये आज की Technology से, इनोवेटिव Technology से बनी हुई चीज़ रहती है। हालांकि इसके अंदर एक छोटा सा सर्किट रहता है और इस तरह का एक हिस्सा ग्राउंड की तरफ रहता है और एक हिस्सा टॉप की तरफ रहता है। जैसे ही मौसम ख़राब होता है, चार्ज होता है और वो डिस्चार्ज होने के लिए जैसे ही lightning स्ट्राइक होती है तहाँ वहाँ पे वो डिस्चार्ज होता है और जो पूरी एनर्जी रहती है वो ग्राउंड में डाल देता है। उसको एनिमेशन के माध्यम से देखेंगे तो फटाफट से आपको समझ में आएगा। तो इस एनिमेशन में आप देख सकते हैं कि एक लाइटनिंग रॉड लगाया गया है, मतलब जो एक्टिव लाइटनिंग रॉड जिसको हम लोग बोल सकते हैं, और उसका एक हिस्सा जो है वो नीचे की तरफ, एक हिस्सा आसमान की तरफ है। जैसे ही मौसम ख़राब होता है अपने आप को खुद को चार्ज कर लेता है और जैसे आप देख सकते हो ऊपर की तरफ आपको थोड़ा सा स्पार्किंग नज़र आएगा। ये हमारा क्लाउड है जहाँ पे जो है मौसम ख़राब हो रहा है ऐसा दिखा रहा है, और नीचे की तरफ आप देखेंगे लाइटनिंग रॉड के ऊपर थोड़ा सा स्पार्क नज़र आ रहा है। तो जैसे ही बिजली कड़कती है तो वो अपनी तरफ खुद को अट्रैक्ट करके बिजली को पूरी तरह से ग्राउंड में ट्रांसफ़र कर लेता है। तो यही जो फंडा रहता है वो हमारा E S E lightning protection system जो है करता है। तो काफ़ी बढ़िया Technology है, हालांकि इसमें हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन आपको मैंने ऊपर ऊपर से पूरा डिटेल समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों के बीच में एक चीज़ कॉमन है, वो है ग्राउंडिंग, जिसको हम लोग इंस्पेक्शन पीट और ग्राउंड रॉड आपको जो नज़र आ रहा है वो दोनों की चीज़ में कॉमन है। कॉपर स्ट्रिप तो ऑफकोर्स कॉमन ही रहेगी, लेकिन ऊपर का जो पार्ट मैंने आपको दोनों अलग अलग प्रकार डिस्क्राइब किया वही है। तो यहाँ पे ये जो कॉमन चीज़ है ग्राउंडिंग, और सबसे इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण हिस्सा है, तो उसको हम लोग डिटेल में ज़रा समझाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन सबसे पहले समझ लेते हैं कि why earth system is required, ये अर्थिंग की ज़रूरत क्यों पड़ी हमें। ये हमें मालूम पड़ गया कि ये जो सबस्टेंट रहता है ना, कि अर्थिंग जो है वो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है lightning protection system का। ये क्यों महत्वपूर्ण पार्ट है? क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ कि अर्थिंग के अंदर लगभग जब भी lightning होता है, यानी कि जब भी बिजली कड़कती है, तो लगभग 300 मिलियन वोल्ट्स उसमें से पसार होता है और लगभग तीस हज़ार एम्पियर का करंट जो रहता है, सप्लाई जो रहता है, वो उसमें से पसार होता है।
तो हो सकता है कि इतने इतने ज़्यादा वोल्टेज और इतने ज़्यादा एम्पियर से कितनी भयानक नुकसान होने की संभावना रहती है, करेक्ट। तो उसके लिए आपका अर्थिंग सिस्टम प्रॉपर होना बहुत ज़रूरी है। तो अर्थिंग जो रहता है वो हमारे, अगर मैं lightning protection system की बात करूँ तो अर्थिंग जो रहता है वो हमारे electrical सिस्टम से lightning protection system को थोड़ा सा अलग रखा जाता है। ये उसके लिए सेपरेट अर्थिंग करते हैं, सेपरेट Structure पूरा बनाते हैं, क्योंकि अर्थिंग ही एक ऐसा चीज़ है जहाँ से ह्यूज इलेक्ट्रिक चार्ज जो रहता है, मतलब जो lightning स्पार्क होता है, यानी कि जो बिजली कड़कती है उसमें से बहुत ज़्यादा, जो मैंने बताया जैसे कि 30 मिलियन वोल्ट्स और साथ ही साथ 30,000 एम्पियर का जो सप्लाई रहता है, यानी कि बहुत ज़्यादा सप्लाई करंट जो रहता है उसको ग्राउंड में डालना है और विदाउट एनी लीकेज, कहीं से भी लीकेज नहीं होना, लेकिन पूरा अर्थ में जाना है और अर्थ के सिवा जाने के लिए उसके पास दूसरा कोई रास्ता भी नहीं रहता है, करेक्ट। तो ये चीज़ को अचीव करने के लिए, ये चीज़ को अच्छी तरह से चलाने के लिए हमारा अर्थिंग सिस्टम सही होना बहुत ज़रूरी है। तो अर्थिंग सिस्टम अगर मैं बात करूँ अर्थिंग की प्रॉपर तरीके से, तो अर्थिंग के अंदर भी कुछ कंपोनेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। एक रहता है अर्थ, यानी कि मिट्टी अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद में अर्थ रॉड की ज़रूरत पड़ती है। आप देख सकते हैं कॉपर रॉड, अर्थ का भी एक रॉड रहता है जिसमें अर्थिंग किया जाता है, जिसकी मदद से लग्स रहते हैं, कुछ केबल्स रहते हैं जो अर्थ रॉड के साथ में अटैच रहता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे केबल लगा हुआ है, साथ ही साथ अर्थ रॉड के साथ में कॉपर स्ट्रिप लगी हुई है, जो अगर आपने दूर कहीं पे अर्थिंग है तो कॉपर स्ट्रिप के ज़रिए, जैसे कि यहाँ पे lightning protection system में देखा कि कॉपर स्ट्रिप आ रही है, वो अर्थिंग के अंदर कंडक्ट होती है, खास करके lightning protection system. नॉर्मल अगर समझो मैं electrical अर्थिंग की बात करूँ तो उसमें तो कॉपर वायर ही अटैच्ड होता है, ठीक है। इसके अलावा जो यहाँ पे कुछ केमिकल कंपाउंड लगा हुआ रहता है, जिसको अर्थ कंपाउंड भी आप बोल सकते हैं, जो कि रॉड के साथ में और ज़मीन के साथ में अच्छी तरह से नमी रखने का काम करता है और कंडक्टिविटी अच्छी करने का काम करता है। और सबसे महत्वपूर्ण जो हिस्सा है वो है earth inspection housing. ये आप देख सकते हैं, ये वाला जो हिस्सा है जिसको हम लोग earth inspection housing बोल सकते हैं। मेन earth inspection housing का मैं फोकस क्यों रख रहा हूँ आपको अभी समझ में आएगा, क्योंकि earth inspection housing ही एक ऐसी जगह है जो lightning protection system जो आपने बनाया है और अर्थिंग जो है, इन दोनों के बीच में जो चेकिंग करने का जो पार्ट होता है वो यही एक जगह है जहाँ से हम लोग अर्थिंग हमारा प्रॉपर है कि नहीं वो हम लोग चेक कर सकते हैं। इसलिए अर्थ हाउसिंग जो है वो प्रॉपर होना बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है यहाँ पे। अभी बात करते हैं Earth pit और earth inspection housing के बीच में डिफरेंस। सबसे पहले मैं आपको आसान भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ। Earth pit जो रहता है वो अर्थिंग का स्टार्टिंग पॉइंट माना जाता है, यानी कि ज़मीन में जब एक खड्डा करते हैं आप, एकदम डीप खड्डा, 20 metre, 10 metre, 30 metre, depend upon the your requirement, आप जो खड्डा करते हैं और उसके अंदर अर्थिंग डेवलप करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं Earth pit.
ओके, ये अर्थिंग का स्टार्टिंग पॉइंट माना जाता है। और earth inspection housing जो रहता है एंडिंग पार्ट माना जाता है। अर्थिंग होने के बाद जो ऊपरी हिस्सा रहता है उसको हम लोग बोलते हैं earth inspection housing. अगर Earth pit की बात करूँ तो I S I three zero four three standard के हिसाब से ये खुद एक बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर बनाया हुआ सिस्टम रहता है, जबकि earth inspection housing जो है वो एक पर्टिकुलर एक ही पार्ट है, एक ही चीज़ है जो अर्थिंग होने के बाद उसको लगाया जाता है। आगे का डिफरेंस की अगर मैं बात करूँ तो Earth pit एक बार आपने गड्ढा खोद दिया तो ये स्टैटिक पार्ट हो गया, बार बार आपको गड्ढे खोदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन earth inspection housing को एक्टिव कंपोनेंट बोला जाता है। एक्टिव कंपोनेंट की मतलब क्या रहता है, एक बार आपने अर्थिंग डेवलप कर लिया तो बार बार तो गड्ढा नहीं खोदेंगे, Earth pit वहाँ का काम खत्म हो गया। लेकिन चेकिंग तो हमें हमेशा लगेगा, हर दो चार महीने में छः महीने में आपको चेकिंग करना पड़ता है कि आपका अर्थिंग प्रॉपर है कि नहीं, अर्थ प्रॉपर जा रहा है कि नहीं। तो इसके लिए जो earth inspection housing रहता है उसको बार बार ओपन करके आपको चेक करना पड़ता है। इसके बाद अगर मैं और डिटेल में थोड़ा जाऊँ तो Earth pit का जो निचला हिस्सा है, यानी कि रॉड आपने अर्थ में डाल दिया तो जो निचला हिस्सा जो है वो सॉइल के साथ यानी कि मिट्टी के साथ में मजबूताई से जुड़ा हुआ होना चाहिए। इसी के लिए हम लोग केमिकल वगैरह डालते हैं। तो इससे होता क्या है कि अगर आपका lightning आता है तो वो तुरंत एब्जॉर्ब होना चाहिए ज़मीन के अंदर। ऐसा नहीं कि ज़मीन के अंदर मतलब कुछ ही सेकंड्स में एब्जॉर्ब होना चाहिए। अगर नहीं हुआ तो रिवर्स जाएगा और आपके जो घर के इक्विपमेंट है वो ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, करेक्ट। तो इसलिए उसको सॉइल में अच्छी तरह से पकड़ना बहुत ज़रूरी है। जबकि उसका उपला हिस्सा, रॉड का उपला हिस्सा जो कि आपके हाउसिंग इंस्पेक्शन पिट के अंदर रहता है, ओके, तो यहाँ पे उपले हिस्से से ही हम लोग उसको चेक करते हैं कि हमारा जो है अर्थिंग जो है नॉर्मल है कि नहीं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है कि बार बार अगर चेक करेंगे तभी जाके आपका जो नॉर्मल अर्थिंग जो है प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, ये आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी कभी होगी जब भी उसको चेक करेंगे। तो उसके लिए हाउस इंस्पेक्शन जो earth inspection housing का इस्तेमाल किया जाता है। फिर अगर मान लो कि अर्थिंग आपने विदाउट Earth pit बनाया, अर्थिंग आपने विदाउट इंस्पेक्शन हाउसिंग बनाया, तो क्या होगा कि अर्थिंग रॉड कभी दो साल के बाद आपको कहीं और मिलेगा, आपका वायर कहीं झूलता रहेगा, करेक्ट। या कभी-कभी ऐसा हो गया कि आजू बाजू वालों ने वो काट दिया वायर, या हो सकता है कि वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो गया तो अभी आपका पूरा प्लेट्स और वो सब गायब हो गया। ऐसा होता है, काफ़ी सारी जगह पे ऐसा होता है। तो ऐसा ना हो और अर्थिंग का प्रॉपर सिस्टम बना रहे, तो इसकी वजह से हम लोग earth inspection housing को डेवलप करते हैं, ओके। तो यहाँ पे ये जितने भी डिफरेंस है मैंने इंग्लिश में लिखे हुए, आप ये सब डिफरेंस आराम से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और लास्ट अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ तो Earth pit जो डेवलप किया जाता है स्पेसिफिक स्टैंडर्ड और स्पेसिफिक कंडीशन के अनुसार उसको डेवलप किया जाता है।
जबकि अर्थ इंस्पेक्शन जो पिट रहता है उसका पूरा स्पेसिफिकेशन आपके अर्थिंग के ऊपर निर्भर रहता है। आपका अर्थिंग किस प्रकार से है, कैसा डेवलप किया है, कहाँ पे डेवलप किया है, उसके अनुसार जो डेवलप किया जाता है earth inspection housing. तो दोस्तों I hope कि दोनों के बीच में आपको डिफरेंस क्लियर है और अच्छी तरह से समझाने की कोशिश की है कि Earth pit और earth inspection housing के बीच में डिफरेंस क्या है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ने सीखा कि lightning protection system क्या है, उसके कंपोनेंट्स के बारे में देखा, मटेरियल कौन से कौन से lightning protection system के लिए यूज़ होते हैं वो देखा, Earth pit क्या है, उसकी ज़रूरत क्यों है वो हम लोग ने देखा, साथ ही साथ Earth pit और earth inspection housing के बीच में डिफरेंस क्या है उसको हम लोग ने समझाने की कोशिश की है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो को। और दोस्तों ऑनलाइन कोर्सेज के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है जिस पे आप मुझे हाई का मैसेज डाल सकते हैं, तो मैं आपको पूरी जानकारी व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ रहेगा। कमेंट में ज़रूर लिखें कि वीडियो आपको कैसा लगा और अगला वीडियो आपको कौन सा चाहिए तो मैं ज़रूर बनाने की कोशिश करूँगा। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोज़ आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.